Welcome ji, let's start. तो आज हमारी Stock Market में 50 परसेंट, पचास पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट हुई और ये गिरावट पिछले ऑलमोस्ट एक हफ्ते से कंटिन्यू चली आ रही है। अगर आज के डेट में देखेंगे तो Stock Market मॉर्निंग में आप देखोगे तो गैप अप ओपन हुआ। प्रीवियस क्लोजिंग हमारी 17,530 के आसपास थी और जो Market आज ओपन होता है 17,600 के आसपास ओपन हुआ और यहाँ से Market सडनली काफ़ी ऊपर गया सत्रह हज़ार साढ़े छः सौ के आसपास और वहाँ से Market अगेन पूरे दिन एक नेगेटिव क्लोजिंग के साथ और Market आज क्लोज जो हुआ अपने प्रीवियस क्लोजिंग से चौवन पॉइंट डाउन पे। अगर इसको डेली चार्ट पैटर्न पे भी आप चेक कर पाओगे तो देखोगे कि Stock Market हमारी ये साढ़े अट्ठारह हज़ार के ऊपर से लेकर के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, सात, लगातार एक हफ्ते से गिरावट के ट्रेंड में चली आ रही है। और इसके आज के भी गिरावट के पीछे का रीजन क्या है उसको भी देखेंगे। आ, तो कोई ऐसा स्पेसिफिक रीजंस नहीं है, कुछ जो डेटा हमारे इन्फ्लेशन के और सीपीआई के यहाँ है जो कि इम्पैक्ट निगेटिव कर रहे हैं, जो इन्फ्लेशन हमारा इतना बढ़ता जा रहा है और जो क्रूड ऑयल का प्राइस है वो अगेन आप चेक करोगे तो अपने 98 से फॉरवर्ड डायरेक्शन में ऊपर जाता हुआ 106 डॉलर चला गया, जो कि हमारे Market के लिए अच्छी बात नहीं है। अगर ये क्रूड ऑयल प्राइस का रेट बढ़ना, it will negative impact for our market. So ये under 100, near about 100, then it's okay. So ऐसे Market गिरावट में स्लाइटली वैसे चौवन पॉइंट की गिरावट कोई खास गिरावट नहीं है, स्टिल अगर पूरे एक हफ्ते की बात देखोगे तो एक अच्छी खासी गिरावट हमारे Market में आ चुकी है। स्टिल गिरावट में भी <clears throat> कुछ stocks हैं जो काफ़ी बेहतरीन एंड अट्रैक्टिव प्राइस पे आपको आज के डेट में मिल भी रहे हैं। अगर मैं बात करूँ कि stocks की, काफ़ी बेहतरीन stocks है <clears throat> excuse me, avanti feeds limited. ये stocks पिछले 2-3 साल बैक अगर इसका हिस्ट्री देखोगे और इसका रिटर्न्स देखोगे तो काफ़ी बेहतरीन कोविड से पहले की बात करें इसका तो, लेकिन उसके बाद इस stocks में काफ़ी लंबे उतार चढ़ाव पिछले साल से हो रहे हैं और stocks आज अगर देखोगे तो अपने टॉप से काफ़ी गिर चुका है, काफ़ी stocks नीचे गिर चुका है, लेकिन यहाँ से अगेन ये स्लोली स्लोली अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है और यहाँ से एक अपॉर्चुनिटी बन रही है, एक अच्छा returns coming three to four weeks में ये stocks आपको दे सकता है। अगर इस stocks की अगर बेसिक बात करें कि stocks क्या करता है, ये पैकेज्ड फूड्स एंड मील के ऊपर काम करता है, मतलब कंज्यूमर्स में जो पैकेज फूड्स होते हैं। और ये क्या है, avanti feed is the leading provider of high quality feed and best technical support to the farmer. और ये अपने फार्मर को जो ये फूड्स प्रोड्यूस करते हैं उनको ये सपोर्ट देते हैं, उनको केटर करते हैं कि कैसे वो high quality standard global customer के साथ वो कम्पीट कर पाए। और इसका फंडामेंटल भी चेक करोगे तो कंपनी में कोई ऐसा रेड फ्लैग नहीं है। और एंट्री पॉइंट की बात करें तो good time to consider because stocks is not overbought zone में। और इस कंपनी का रिटर्न्स ऑन Equity भी काफ़ी बेहतरीन है और आज के डेट में stocks अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा पे ट्रेड कर रहा है। अगर इसको आप चार्ट पैटर्न पे देखोगे तो काफ़ी बेहतरीन चार्ट ऐसा दिख रहा है। काफ़ी दिनों से अपने टॉप से देखोगे तो ये लगातार कुछ दिनों से गिरावट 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 गिरावट, ये पिछले आपको फरवरी मार्च अप्रैल से, और यहाँ से अप्रैल से ये लगातार इसमें आपको पॉजिटिव मोमेंटम एक अपवर्ड डायरेक्शन में Stock दिख रहा है। और यहाँ से अगर ये कंटिन्यू भी करता है तो आने वाले थ्री टू फोर वीक्स में ये stocks आपको आसानी से 550 के आसपास नजर आएगा। तो एक अच्छा मौका इस stocks में भी प्रॉफिट बुक करने के लिए। नेक्स्ट stocks है एक हमारे कंज्यूमर Finance से रिलेटेड है, नाम है creditaccess जर grameen लिमिटेड, grameen लिमिटेड। अगर आप creditaccess grameen लिमिटेड की बात करोगे तो ये registered non deposit accepting NBFC company है। ये माइक्रो Finance इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन है जो कि विद आरबीआई के साथ है। और ये क्या कहते हैं, इंगेज्ड होती है micro finance services to womens who are enrolled as a member of organised joint liability groups. So ये छोटे-छोटे फंड्स अपने वुमेन्स को जो कोई बिजनेस के लिए ऑर्गेनाइज लायबिलिटी ग्रुप में है उनके लिए डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। और ये आल्सो ये जो creditaccess grameen लिमिटेड है, ये डिस्ट्रीब इसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन चैनल जो है ना इनके, ये डिफरेंट सर्विसेज कर सकते हैं, Financial प्रोडक्ट और डिफरेंट सर्विसेज भी ऑफर करते हैं। तो अगर इस grameen creditaccess grameen लिमिटेड की बात करें कंपनी की बेसिक, तो कंपनी में कोई ऐसा रेड फ्लैग नहीं है। अगर एंट्री पॉइंट की बात करें, good time to consider stocks not in overbought zone. Dividend track अच्छा नहीं है, रिटर्न्स ऑन Equity इसका एक साल में सतहत्तर परसेंट का इसने रिटर्न दिया है और इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा पर ट्रेड कर रहा है।
ठीक है, अगर इस stocks को अगर आप इसके चार्ट पैटर्न पे आप चेक करोगे तो देख करोगे इस साल से लगातार जनवरी के आसपास से देखोगे सो लगातार Stock धीरे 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 आप एक अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। और यहाँ से अगर कंटिन्यू अपवर्ड डायरेक्शन रखता है तो stocks इजीली आपको 1100 के आसपास नजर आएगा। तो थ्री टू फोर वीक में, थ्री टू फोर मंथ में इस stocks में अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है, जैसे कि पिछले तीन चार साल महीनों से इसमें कंटिन्यू बना हुआ है। अगर नेक्स्ट stocks की बात करते हैं thermax लिमिटेड की, ये कंपनी क्या एक सॉल्यूशंस या सर्विसेज ऑफर करती हैं to energy, environmental and chemical sector. So chemical sector की बात करो या एनवायरमेंटल Sector की बात करो या एनर्जी की बात करो, उनमें ये अपने सपोर्ट सॉल्यूशन ऑफर करते हैं। इस कंपनी पोर्टफोलियो इंक्लूड इसमें boiler, heater, absorption, heat pump, power plant, solar equipment, air pollution control equipment, systems water, water recycle plant, ion exchange and performance and performance chemical related services. So ये डिफरेंट डिफरेंट Sector, चाहे एनर्जी की बात करो, एनवायरनमेंट की बात करो, केमिकल की बात करो, इसमें different kind of things offer करते हैं। और इस stocks ने भी पिछले एक साल में आपको साठ, साठ, पचास परसेंट, साठ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। और अब बात करो कंपनी की बेसिक, कंपनी में कोई रेड फ्लैग नहीं है। अगर एंट्री की पॉइंट की बात करें तो good time to consider stocks, कोई ऐसा ओवरबॉट जोन में नहीं मिल रहा है। डिविडेंड ट्रैक उस कंपनी का अच्छा नहीं है, लेकिन आर ओ ई रिटर्न्स काफी बेहतरीन है एंड इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा पे ट्रेड कर रहा है। अगर इसका आप चार्ट पैटर्न भी आप चेक करोगे तो आप पाओगे ये भी पिछले एक दो महीने से लगातार आपकी गिरावट के बाद, ये मार्च में गिरावट के बाद यहाँ से लगातार एक स्लोली स्लोली ये कंपनी एक अपवर्ड डायरेक्शन में आपको दिख रही है। और ये आज अपने नेक्स्ट जो लास्ट इसके हाई थी इसको बीट करके ब्रेक आउट करके ऊपर चला गया और यहाँ से एक नया हाई भी मीट करना बनाता है। तो ये stocks आपको इजीली बाईस सौ, साढ़े बाईस सौ या तेईस सौ के आसपास नजर आ सकता है। और आज के डेट में stocks में भी आप देखोगे ग्यारह परसेंट से ज़्यादा की उछाल रही है। तो क्योंकि ये मोमेंटम इसके पिछले एक डेढ़ महीने से कंटिन्यू बना हुआ है, तो ये अगर कंटिन्यू मेंटेन भी करता है तो आपको stocks आसानी से तेईस सौ, तेईस सौ पचास के आसपास ये नजर आएगा। सो ये दीज ये कुछ stocks हैं जो कि अपने चार्ट पैटर्न से ये इंडिकेशन दे रहे हैं कि ये कमिंग शॉर्ट टर्म में one two two three month में ये stocks में आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न्स आसानी से मिल सकता है। सो, आप भी इन stocks को स्टडी करिए, avanti feed को और एक्सिस बैंक grameen लिमिटेड को, और आप thermax लिमिटेड को के चार्ट पैटर्न को आप स्टडी करिए और आपके एनालिसिस से क्या लगता है कि आने वाले टाइम में इसमें प्रॉफिट बुक करने की अपॉर्चुनिटी दिख रही है, तो श्योर आप Stock Market में एंट्री लेकर के टाइम से अपना जो डिफाइंड प्रॉफिट है 15%, 20%, 30% आप Stock से बुक कर सकते हैं। आप चाहो तो लॉन्ग टर्म्स के लिए भी avanti feeds को कंसीडर कर सकते हैं। From this note I would like to say thank you for watching this video.